हलो एवरिवन आप सबी को मेरे नमस्कार मैं सब दिनेश और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डीजी स्पेसल दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजी मेरे चैनल और आज एक घजब का और अनुटा टोपिक मे लेके आयों आपके साथ में कि नेट्रो मार्केटिंग बिजनस अगर आप कर रहे हैं तो नेट्रो मार्केटिंग बिजनस के अंदर दूसरों की सपलता को अपनी सपलता बनाएं कोई आदमी नेट्रो मार्केटिंग बिजनस में सपल है तो उसकी सपलता को अपनी सपलता ब जो भी बंदे आपके साथ आये हैं जो भी व्यक्ति आपके साथ जुड़े हैं जो भी परसन आपके साथ हैं उनकी सपलता पर ही आपकी सपलता निर्वर करती हैं अगर वो इंसान सपल हो गया है तो आपका डेपिनेटली सपल होना ते हैं तो इस बिजनेस के अंदर आपको द कि जब भी आप नेट्रो मार्केटिंग बिजनस को जोईन करते हैं जब भी आप नेट्रो मार्केटिंग बिजनस में वर्क करते हैं तो आपके अपलाइन कौन है आपका डाउनलाइन कौन है आपके टीम में कौन है आपके टीम में कितने लोग है अपलाइन से हमेशा सीखना है और डाउन लाइन के अंदर जितना सिखा सको उतना सिखाना है क्योंकि आपको जो बहुत बड़ा रिवेन्यू आने वाला है आपकी टीम में से आने वाला है आपके team successful है तो आप successful हो आपकी team successful नहीं है तो आप भी successful नहीं हो इस business के अंदर आप एक दूसरे की help करके ही आगे बढ़ सकते हैं आप सोचते हैं कि मैं अकेला बंदा इस business में बहुत कुछ कर जाओंगा कभी possible नहीं है my dear friends आप हमेशा एक दूसरे की help करेंगे तभी आप आगे growth हो पाएंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे तो दोस्तों आज का जो topic यही है कि दूसरों की सपलता से अपनी सपलता प्राप्त करना तो हमेशा यह बात ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी भी team के साथ में किसी भी व्यक्ति के साथ में किसी भी organization के साथ में जब काम करते हैं तो आपको हमेशा एक दूसरे की help करनी पड़ेगी आपके team के अंदर उन लोगों को सपल बनाना पड़ेगा जो लोग कड़ी मेहनत कर रहे हैं जो लोग लगातार आपके साथ लगये हैं जो लोग हमेशा द्रड़ संकल के साथ आपके साथ काम कर रहे हैं तो उन लोगों के साथ काम करके आप अपनी सपलता को बहुत बड़े उपर पाइदान पे लेके जा सकते हैं तो दोस्तों आज का इटोपिक यहीं समाप्त होता है और अगर आपने मेरे चेनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो मैरे चेनल को सस्क्राइब कर लीजिए वीडियो को कर दीजिए लाइक और बेल आइकन को फ्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे बहले मिले दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद थैंक यू सो मच और गुद्बाइ